आपका स्वागत है business loan की बात के एपिसोड 2 में तो चलिए आज बात करते हैं पहले लोन की जिसे हम कहते हैं installment loan installment loan सबसे common loan है जिसके बारे में अधिकान श्वापारी पहले से ही अव्यत होनी ये loan छोटे business के लिए सबसे उप्यूक्त माना जाता है मोट गेज या वीकर लोन ये इंस्टॉल्मेंट लोन के ही उधारण इसके अंतरगत जो राशी होती है उसे किष्टों में चुकाया जाता है अधिकतर किष्टें मंतली होती है जिसे EMI भी कहा जाता है इस लोन की इंटरेस्ट रेट के कई सारे फैक्टर्स होते हैं जैसे वाले बोरवर्स या उधार करताओं के रूप में देखे जाते हैं और इसलिए ज्यादा ब्याज दर के साथ लोन प्राप्त कर सकते हैं कई लोन सिर्फ कुछ महीने के लिए दिये जाते हैं जबकि कईयों के अवधी कई सालों की होती है अब ये लोन अलग-अलग शर्तों अलग-अलग अमाउंट में उपलब्ध होता है तो ये बहुत जरूरी है कि आप लोन में लग रहे ब्याच या लागत को अच्छी तरह समझ ले जैसे हो सकता है कि आपको अपने बिजनेस के लिए कम राशी वाला लोन ज्यादा समय की किष्टों के लिए चाहिए हो और उसकी ब्याजदर अधिक हो वैसे तो इंस्टॉल्मेंट लोन का उपयोग किसी भी चीज के लिए किया जा सकता है लेकिन सबसे स्मार्ट तरीका वाना जाता है कि आप किसी बड़ी मशीन या कमर्शेल वहीकल वगेरा खरीदने के लिए इसका उपयोग करें ताकि एक साथ इसमें लगने वाली बड़ी राशीना देनी पड़े और इससे होने वाली एक्स्ट्र कमाई से आप किष्टें चुकाते रहें सबसे अच्छी व्याजदर पाने के लिए आपका बिजनस वेल स्टेबलिश्ड होना चाहिए यानि दो साल से अधिक समय से तो चल ही रहा हो इ बस आखरी बात ये कि लोन लेते समय उसके नियम एवं शर्तें अच्छे से पढ़ने और समझ ले तो आज के लिए इतना ही जल्दी हम अपना अगला एपिसोड लेकर आएंगे जिसमें हम बात करेंगे SBA लोन्स की तब तक के लिए नमस्कार Oki Credit भरोसा व्यापार का